पीएम मोदी के आत्मनिर्भर बनने वाले एलान पर जहां विपक्षी दल पीएम मोदी और केंदर सरकार की निंदा कर रहे हैं और उनके आगे तमाम सवाल खड़े कर रहे हैं ऐसे में कुछ लोग हैं जो पियम मोदी के इस फैसले की सराहना कर रहे हैं इनकी माने तो पियम मोदी के इस फैसले से देश में नई उम्मीद जगेगी और देश का युवावर्ग कुछ अलग करना चाहेगा तीन दोस्तों ने मिलकर कटिहार जैसे कजबाई शहर में शुरू की इ-कॉमर्स से जुड़ी हुई नई कमपनी सुई से लेकर मोटर साइकल तक की विक्री के दावा करने के साथ-साथ ये कमपनी दूसरी जरूरी सेवाए भी उपलब्द कराने के लिए शेत्र में काम कर रही है और अब प्रधान मंत्री आत्म निर्भर भारत की मुहीम के तहट लोकल से वोकल टैग लाइन से इस कमपनी के मैनेजिंग डायरेक्टर रिशी आनंद बेहद संतुष्ट है उनका कहना है कि उनकी कमपनी लोकल नाइन्टी लाइन पहले से ही इसी उद्देश पर काम कर रही है एक e-commerce website है इसे सुरू करने के पीछे हमारा वक्सत था कि हम लोग जो छोते कस्वे के दुकानदार है वेंडर है जो विसाए हैं विसाइक लोग है उन्हें e-commerce website में जोड़ा जाए उन्हें आज के आधुनिक दौर में मुख्यधारा में लाया जाए इसके लिए हम लोगों जो हमारे skill provider हम लोग के पास थे उनसे हम लोगों ने मिलकर इस website पे काम किया इस पूरे website की खासियत यह है कि इस website को हम लोगों ने खुद से बनाया है यानि my local 99 की team ने ही इसका construction किया है इसको इसकी programming की है और इसका maintenance भी हमी लोग खुद कर रहे है इसको जमीनी तोर पे operation भी हमी लोग कर रहे हैं कोई third parties में काम नहीं करती है जिसके वज़ा से कोई extra cost इस पे नहीं परता है और जब हम लोग छोटे लोगों को वेंडर को इस पर जोड़ते हैं तो हम लोग उनसे कुछ extra charge नहीं करते हैं मानी ने परधान बंतर जी ने चो अपना समोधन दिया और उसम करते हैं कि हमारा उद्देश भी आप से तीन सार पहले यही था कि हम छोटे तपके के लूगों को लोकल वेबसाइग को ग्लोबल में तबदिल करें अब लोग क्या करते हैं जो आपको सर्विस प्रवाइडिंग करते हैं और आपको सुई से लेके वाइप तक वहिया कराता ऐसे में देखने वाली बात होगी कि इनकी ही तरहा देश के दूसरे युवा भी यही सोचते हैं कि पियम मोदी के आत्म निर्भर बनने वाले फैसले से ए बाजार समेत दूसरे बाजारों में भी लोगों के लिए कुछ उम्मीद जगेगी कटिहार से नियूज के लिए शाम कुमार की रिपोर्ट